नमस्कार, Jk update में आपका स्वागत है। मैं हूं साक्षी सभरवाल। jammu kashmir पैंथर्स पार्टी एक ऐसी पार्टी जिसके वजूद की लड़ाई में पहले अपनों में रार हुई, फिर उस तकरार में एक पक्ष दावेदारी छोड़ अलग हो गया तो दूसरा पक्ष भी ये सोच शांत हो गया कि अब जो है जैसा है वैसा ही चलेगा। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं पैंथर्स पार्टी की, जिसमें शुरू से लेकर अब तक दावेदारियां ही उठती रही हैं। कोई इस पार्टी को अपने पिता की मलकियत बता रहा है तो कोई इसे दिवंगत प्रोफेसर भीम सिंह की मेहनत। आज उसी पैंथर्स पार्टी के स्थापना दिवस के मौके पर दो दो कार्यक्रमों का आयोजन हुआ। एक कार्यक्रम में प्रोफेसर भीम सिंह के आखिरी दिनों में उनका साथ देने वाली अनीता ठाकुर नजर आईं, तो दूसरे कार्यक्रम में प्रोफेसर भीम सिंह को ही पार्टी से बाहर का रास्ता दिखाने वाले हर्षदेव सिंह नजर आए। दरअसल दूसरा कार्यक्रम उधमपुर में आयोजित हुआ, जिसका आयोजन हर्षदेव सिंह ने किया था और इस कार्यक्रम में पैंथर से अधिक अन्य पार्टियों के नेता दिखाई दिए, जिनमें डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला, रमन भल्ला सहित और भी मौजूद थे। अब इस कार्यक्रम को देखने के बाद कहीं ना कहीं इसे हम उस कहावत के साथ जोड़कर भी देख सकते हैं। कहते हैं राजनीति में कोई किसी का दुश्मन नहीं और कोई किसी का दोस्त नहीं। जो आज दुश्मन है वो कल दोस्त के रूप में दिख सकते हैं और जो दोस्त हैं वो कब दुश्मन बन जाएं ये कोई नहीं जानता। चलिए आगे बढ़ने से पहले अब पहले हम बात करते हैं हर्षदेव सिंह की, लेकिन इससे पहले कि हम आगे की बात आपको बताएं, जरा पीछे चल के आपको एक किस्सा याद दिला दें। आपको याद होगा साल 2020 में जब प्रोफेसर भीम सिंह डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला द्वारा बुलाई गई मीटिंग में पहुंचे थे तो हर्षदेव सिंह ने बाकायदा प्रेस कॉन्फ्रेंस करके प्रोफेसर भीम सिंह के विरुद्ध खूब अपशब्दों का प्रयोग किया था और इस बात पर कड़ी आपत्ति जताई थी कि वह डॉक्टर फारूक से मिलने क्यों गए थे। और तो और खुद ही पार्टी की ओर से प्रोफेसर भीम सिंह को पार्टी के पद से यानी पार्टी के पैट्रन पद से हटाने की बात की थी। जरा सुनिए उन्होंने क्या कहा था उस समय।
को पैंथर्स पार्टी सिरे से नकारती है। पैंथर्स पार्टी का कोई लेना देना नहीं है। प्रोफेसर भीम सिंह जी जो आज मीटिंग में गए हैं वो अपने बेसिस के ऊपर गए हैं, एज एन इंडिविजुअल गए हैं, बुजुर्ग हो चुके हैं और अक्सर उनको ये पता नहीं लगता है कि वो उनके एक्शंस और उनके स्टेटमेंट्स जो हैं उनके ऊपर उनका शायद काबू भी नहीं रहा है। इसलिए पार्टी ने ये फैसला किया है कि उनको पैटर्न के पद से रिमूव किया जाता है आज से। और पैंथर्स पार्टी जम्मू की लड़ाई लड़ेगी, जम्मू के एम्पावरमेंट के लिए लड़ेगी और प्रोफेसर भीम सिंह जी के पास पार्टी के लिए फैसला लेने का आज से कोई अधिकार नहीं है। उनको अपने तमाम पार्टी के पदों से जो है वो निष्कासित किया जाता है और बतौर चेयरमैन मैं मैं ये यहाँ ऐलान करना चाहता हूँ।
आज अगर उधमपुर में जेके पैंथर्स पार्टी के कार्यक्रम में नजर डालें तो आपको हैरानगी होगी। आज हर्षदेव सिंह के साथ मंच पर वही डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला थे जिनसे भीम सिंह के मिलने पर हर्षदेव खूब भड़के थे, लेकिन आज हर्षदेव सिंह ने उन्हें इस कार्यक्रम में बुलाया भी और साथ मंच साझा भी किया। आज हर्षदेव सिंह को इसमें कुछ भी गलत नहीं लगा, आज उन्हें पार्टी से निकाल जाना जरूरी भी नहीं लगा। लेकिन इस कार्यक्रम में हर्षदेव सिंह के संबोधन में जो भावुकता नजर आ रही थी, उसमें वो अपने संबोधन में कहीं ना कहीं डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला को इम्प्रेस करते नजर आ रहे थे। आखिर ये क्या माजरा है? पहले पैंथर्स छोड़ी और आम आदमी पार्टी का दामन थामा, फिर आम आदमी पार्टी छोड़ी और पैंथर्स की याद आ गई, लेकिन अब पैंथर वाले स्वीकार करने को तैयार नहीं है। ऐसे में हर्षदेव सिंह कोई राजनीतिक कंधा सहारे के लिए ढूंढ रहे हैं। कहीं वे डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला व उनकी पार्टी को उसी कंधे के रूप में तो नहीं देख रहे जो उनकी राजनीति की डूबती नैया को पार लगाएंगे। फिलहाल Jk update में इतना ही। ऐसी खबरों के लिए जुड़े रहिए Jk update के साथ। मुझे दीजिए इजाजत। नमस्कार।
अगर आपका सपना कोई सरकारी नौकरी का है और अभी तक नहीं हुआ है सफल, तो देर किस बात की, आज ही ज्वाइन करें करियर अड्डा जम्मू। jammu kashmir का एक ऐसा इंस्टीट्यूट जो बच्चों के उज्जवल भविष्य के लिए लगातार फ्री कोचिंग मुहैया करवा रहे हैं। JKSSB, panchayat secretary, SSC, banking और अन्य गवर्नमेंट जॉब एग्जाम्स के लिए हर सोमवार को नए बैचेस शुरू होते हैं। पिछले चार साल में लगभग 2000 से ज्यादा बच्चे अपने सपनों को पूरा कर चुके हैं। अगर आपका भी सपना है सरकारी नौकरी का, तो हमारा पता है करियर अड्डा Jammu, Gurdwara road, opposite doctor Dara Singh clinic, Rehari Chungi, Jammu.